खुजली, ईचिंग या फिर कंडू एक ऐसी समस्या जो हम में से हर एक को लाइफ में कभी ना कभी ज़रूर होती है। आपने खुजली के ऊपर बहुत सारे एडवर्टीज़मेंट भी देखे होंगे कि खुजली है भाई खुजली है, या फिर ये मजबूर है आप नहीं, ऐसे करके बहुत सारे एड्स आपने देखे होंगे। पर खुजली एक ऐसी समस्या है कि जब होती है उसी को समझ में आता है। मैंने मेरे क्लिनिक में ऐसे तक पेशेंट देखे हैं कि मतलब मैं उनको चेक कर रहा हूँ कि अपने बेड पे लिटाया है, लिटा के भाई उनका पेट का एग्जामिनेशन नाड़ी देखने के लिए उनको लिटाया, तो वो पेशेंट मतलब काथा, आप जिससे बर्तन आप लोग घसते हो वो देखा होगा, उसे काथा यहाँ मुंबई के आसपास में बोलते हैं। तो वो जो बर्तन घसने वाला होता है उससे लेके वो एक तरफ खुजा रहे, मतलब मैं एक तरफ उनका पेट चेक कर रहा हूँ और दूसरी तरफ वो खुजाने बैठे हैं, इस लेवल तक की खुजली होती है। तो खुजली बहुत टाइप की हो सकती है। कई बार हम मस्ती में भी बोलते हैं कि अरे तुझे बहुत खुजली आई है या इसको बहुत खुजली है, ऐसे मस्ती में भी बोलते हैं, बट रियल लाइफ में कई टाइप्स देखने मिलते हैं। कई लोगों को गीली खुजली होती है कि मतलब वहाँ पे ईचिंग होती है, खुजली होती है और वहाँ से कुछ स्राव निकलता है, कुछ लिक्विड जैसे निकलता है, या कई लोग को इस हद तक ईचिंग होती है कि वहाँ से ब्लड निकलने लगता है। और कुछ लोगों को सूखी खुजली होती है कि मतलब निकलता कुछ नहीं बट वो खुजा खुजा के वहाँ पे सूखापन बढ़ते जाता है और वो खुजली बंद नहीं होती, इस तरीके की समस्या होती है। अब एक और चीज़ ये है कि खुजली शरीर में कहीं भी हो सकती है, चाहे वो सिर की खुजली हो कि कई लोगों को सिर के अंदर खुजली होती है, कान के अंदर बहुत सारे लोगों को खुजली की समस्या हो जाती है, कई लोगों को प्राइवेट पार्ट्स के यहाँ खुजली हो सकती है, फीमेल में जो वेजाइनल ईचिंग जैसे इश्यूज़ हैं, या कई लोगों को एनल रीजन के यहाँ पे, गुदा मार के यहाँ पे कई लोगों को ईचिंग होती है। छोटे बच्चे आपने देखे होंगे कि उस जगह पे बहुत बार ईच उनको कृमि हो गए रहते हैं, खुजली करते रहते हैं। तो खुजली शरीर में एक फिक्स जगह पे या फिर पूरे शरीर में कहीं भी हो सकती है, और ये जब होती है तो इंसान की हालत ख़राब हो जाती है। हमें लगता है कि क्या खुजली है, मरेगा थोड़ी, मरेगा नहीं, पर वो खुजा खुजा के खुजा खुजा के वो आदमी परेशान हो जाता है। सपोज़ किसी को यहाँ चेस्ट के यहाँ पे, कई फीमेल्स को जो ब्रेस्ट होता है उसके नीचे के साइड में ईचिंग हो रही है और आप कोई ऑफिस में है, कोई नॉर्मल जगह पे है, शर्म वाली बात हो जाती है। कई लोगों को प्राइवेट पार्ट पे या कई लोगों को बस खुजली हो रही है और बार बार आप खुजा रहे तो लोग देख के ऐसे करते हैं कि छी ये क्या कर रहा है। तो दिखने में ये जो बहुत छोटी समस्या दिखती है, ये कई सारे लोगों की ज़िंदगी नरक करके रख देती है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे पांच ऐसी दवाइयों के बारे में जो आपको इस खुजली को, इस ईचिंग की समस्या को, या जिसे हम संस्कृत में कंडू बोलते हैं, तो अगली बार से आप लोगों को ये भी बोल सकते हैं कि तुझे बहुत कंडू है, अगर खुजली ना बोलना हो तो। ये जो खुजली या फिर ये कंडू है, इसे ख़त्म करने वाली पांच दवाइयाँ जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद हो सकती है, पूरी जानकारी इस वीडियो में।
स्वागत है आप सभी का Mishraveda में। मेरा नाम है dr arun mishra, मैं आयुर्वेदिक एमडी डॉक्टर हूँ और मुंबई के दादर एरिया में प्रैक्टिस करता हूँ। स्पेशली पंचकर्म बेस्ड और औषधियाँ बेस्ड प्रैक्टिस मेरी ज़्यादा है। आज हम बात कर रहे हैं खुजली के लिए पांच आयुर्वेदिक दवाइयों के बारे में। तो उसमें से जो सबसे पहला नंबर आता है, इस पर मैंने ऑलरेडी यूट्यूब पे वीडियो भी डाल के रखा है, उसका नाम है नागरमोथा, जिसे हम संस्कृत में मुस्ता भी कहते हैं। तो मुस्ता या नागरमोथा ये आराम से आपको कोई भी आयुर्वेदिक शॉप में मिल जाएगी। कुछ इस तरीके का उसका पाउडर होता है नागरमोथा का। इसे अगर खा के भी देखेंगे तो ये कड़वा इसका टेस्ट होता है। अब इसका फ़ायदा क्या है ये, और या फिर ये किस टाइप की खुजली पे काम करेगी? इसका जो टेस्ट होता है, ये जो नागरमोथा है, अगर हम इसे खाएं खोल के तो ये तिक्त और कषाय, ऐसा टेस्ट इसका आयुर्वेद में बोला गया है। मतलब ये ये खाने में आपको थोड़ी सी कड़वी और कसैली ऐसी दो टेस्ट लगेगी। बाय नेचर ये ठंडी होती है, ठीक है, इसका जो नेचर है ठंडा है। और स्पेशली ये कफ और पित्त रिलेटेड जो खुजली होती है उसमें बहुत फ़ायदा करेगी। अब ये कफ और पित्त रिलेटेड खुजली क्या होती है, तो आप आम बोलचाल की भाषा में बोल सकते हैं जिनको गीली खुजली होने की समस्या है कि खुजाते हैं और वहाँ से कुछ निकलता है, चाहे वो वाइट वाइट कलर का पानी निकलता है, पस निकलता है या फिर ब्लड निकलता है। तो किसी भी खुजली में, कोई भी खुजली करने पे जब आपको वहाँ से कुछ स्राव होता है तो ऐसे में ये नागरमोथा या मुस्ता बहुत अल्टीमेट काम करेगा, क्योंकि ये रुक्ष होता है, ये सुखाने का काम करता है। तो ऐसी जगह की खुजली जहाँ पे पसीना ज़्यादा हो के खुजली होती है, जैसे प्राइवेट पार्ट है, अंडरवेयर्स आपने पहनी है और वहाँ पे आपको बहुत स्वेट हो रहा है और उसके कारण खुजली हो रही है, या कई लोग जो सिर पे कपड़ा वपड़ा बांधते हैं या सिर ढक के रखते हैं, वहाँ स्वेट होने के कारण, तो कहीं भी पसीनापन होके, गीलापन होके अगर खुजली होती है तो ये दवा बहुत अच्छा काम करेगी। इसके आयुर्वेदिक फायदे बताते हुए ऐसे बोला गया है, श्लेष्म रक्त जीत और कृमि विनाशिनी। श्लेष्म रक्त जीत का मतलब होता है कि जो आपके रक्त धातु के अंदर, खून के अंदर जो भी आपका एक्स्ट्रा मात्रा में गीलापन बढ़ा हुआ है, कफ बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, आप में से ऐसे लोग जो कि भैंस का दूध पीना, दिन में सोना, मिठाई बहुत खाना, चॉकलेट, गुड़, pastry, ice cream multiple time खाना, ऐसी जिनकी आदत है और वो खुजली से परेशान है, तो उसमें ये बहुत अच्छी दवा रहेगी। और कृमि विनाशनी है और इसका फ़ायदा बोला गया है, अर्थात जो हमारे शरीर में किसी भी टाइप्स के, चाहे वो फंगस इन्फेक्शन हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, वर्म्स हो, उन सबको ये ठीक करने का काम करता है। तो ये नेचर में ठंडा होता है और ब्लड पे बहुत कमाल का काम करता है। तो कफ और पित्त रिलेटेड कोई भी तकलीफ है, नागरमोथा यूज़ करना चाहिए। कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो जैसे अभी ये आ, मेरे पास एक पानी है, तो ये कुछ पता नहीं आपको कैमरे में दिखेगा कि नहीं। तो अभी जो मैं दिन भर से, क्योंकि मुझे थोड़ी सी सर्दी हुई थी, तो ये मैं नागरमोथा और सोंठ इसका पानी मैं पी रहा हूँ।
सेम ऐसे ही आप जैसे कॉफ़ी भी पीते हैं वैसे इसका टेस्ट होता है। तो आप नागरमोथा को उबाल कर 10 ग्राम नागरमोथा एक लीटर पानी में उबाल कर हाफ लीटर कर लीजिए और दिन भर ये पीने के लिए यूज़ कीजिए। ऐसे सिंगल पीने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। इसे लोकली लगाने के लिए जहाँ पे खुजली हो रही है वहाँ पे पानी में घोल के पेस्ट बना कर ले सकते हैं, ये इसका फ़ायदा होगा। अब इसका नुकसान क्या है, तो ऐसे लोग जो कि बहुत दुबले पतले रूखे सूखे हैं, कमज़ोर हैं, वीक है, उनको ये हो सकता है कि नागरमोथा से ज़्यादा और कमजोरी फील हो, तो उनको नागरमोथा कम मात्रा में यूज़ करना है और करना भी तो उसमें थोड़ी सी आप मिश्री डाल सकते हो। बट जो मोटे हैं या जिनको बहुत पसीना होता है या जिनकी खुजली गीली खुजली है, अनकंट्रोल्ड खुजली है, उन सब के लिए नागरमोथा एक अल्टीमेट दवा होगी। तो ये थी टॉप पाँच खुजली ख़त्म करने वाली दवाइयों में दवा नंबर एक। अब बात करते हैं हम दवा नंबर दो के बारे में, जिसका नाम है दारू हल्दी। दारू हल्दी कुछ इस टाइप की दिखती है, इसके नाम में दारू है बट ये काम में हल्दी है। तो ये दारू हल्दी बहुत आराम से कोई भी आयुर्वेदिक आपको शॉप में मिल जाएगी। ये नॉर्थ साइड में ज़्यादा होती है। इसका पाउडर कुछ इस तरीके का पीला, हल्दी से थोड़ा कम पीला है बट इस तरीके का मिलेगा। ये इसका भी जो नेचर होता है वो लघु और रुक्ष होता है, अर्थात ये नेचर में हल्की होती है। ये भी ड्राइनेस क्रिएट करने का काम करती है, बट ये बाय नेचर गर्म है। इसके पहले की दवा ठंडी थी, तो जिन लोगों को गर्मी रिलेटेड खुजली बहुत होती है, गर्मी के मौसम में अक्टूबर में खुजली बहुत होती है, नागरमोथा। बट जिनको ठंडी रिलेटेड खुजली ज़्यादा होती है कि जब वसंत ऋतु का टाइम आ जाता है, मार्च के आसपास, फरवरी मार्च अप्रैल, इस टाइम पे जिनको खुजली होती है या जिनको ठंडी के मौसम में ज़्यादा खुजली होती है, ऐसे लोगों के लिए, या जिनको ठंड बहुत ज़्यादा लगती है और ईचिंग की समस्या से परेशान है, स्पेशली डायबिटीज़ के जैसे जो पेशेंट है, मोटे लोग हैं बट ठंडी बहुत लगती है और खुजली होने की समस्या है, बॉडी में गीलापन हो रहा है, तो ऐसे में दारू हल्दी भी बहुत अच्छा फ़ायदेमंद रहेगा। ये बाय नेचर उष्ण होती है, फिर भी कफ और पित्त दोनों पे काम करती है, ये इसकी खासियत है। रुजम कंडूच शोषित, ऐसे करके इसके बारे में आयुर्वेद का श्लोक आया है कि जो भी खुजली हो रही है और उसका अगर खुजली हो हो गया आप परेशान हैं, ईचिंग से परेशान हैं, तो ये उसे कम करने का काम कर देती है। तो ये एक बहुत ही कमाल की दवा है, इसे आप ले सकते हैं। हाँ, अगर गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है तब ये ज़्यादा सेफ नहीं रहेगा, तब नागरमोथा ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसे भी लेने की जो मात्रा है एक से तीन ग्राम की मात्रा में आप इसे शहद में मिला के खाना खाने के बाद सुबह शाम ले सकते हैं, या पानी में घोल के भी आप इसका काढ़ा जैसा बना के दिन में दो तीन चार बार तक ले सकते हैं। जितनी बार खुजली हो उतनी बार थोड़ी थोड़ी मात्रा में इसे लिया जा सकता है। ये लीवर और ब्लड को बहुत अच्छे से साफ करने का काम करती है। नेक्स्ट तीसरे नंबर की दवा जो कि बहुत ही आसानी से मिलती है, लगभग फ्री में सब जगह अवेलेबल है, वो हमारे भारत का सौभाग्य है कि हर जगह ये मिलती है। उसका नाम है नीम। नीम इसके बारे में आप अब क्या ही बताना, हर एक ने बचपन में नीम का दातुन किया होगा या नीम का कुछ ना कुछ यूज़ किया होगा। गांव में आप देखते होंगे कि जिनको भी खुजली होती है नीम के पत्ते घस के लगा लेते हैं। तो ये बहुत ही कमाल की दवा है। कफ पित्त रिलेटेड गीली जो खुजली होती है उसमें बहुत अच्छा ये काम करेगा। ये भी सुखाने का काम करता है। बीटर तिक्त रस इसका होता है और बाय नेचर ये ठंडा होता है। तो जिन्हें गर्मी बहुत लगती है, हीट बहुत ज़्यादा लगती है और गर्मी के कारण जिनको खुजली हो जाती है, लाल लाल चकत्ते आ जाते हैं, इस तरीके की समस्या से परेशान है, जिनको कृमि बहुत ज़्यादा होता है बॉडी में, ऐसे सभी लोग इसे ले सकते हैं। इसका नेचर आयुर्वेद में लघु तिक्त कषाय बोला है, मतलब ये लघु हल्का होता है और तिक्त और कसैला मतलब कड़वा कसैला ऐसा टेस्ट होता है। तो नीम का आप किसी भी प्रकार से लेप लगाने के लिए नीम का रस मिलता है तो दो से तीन चम्मच ले सकते हैं, ये फ़ायदेमंद रहेगा। और किसी पानी में उबाल कर उसके पानी से स्नान के लिए यूज़ कर सकते हैं। नीम की टैबलेट्स आती हैं, वो खाने के बाद दो दो टैबलेट ले सकते हैं। ऐसे तरह का पाउडर मिल जाता है नीम का, वो पाउडर आप एक से तीन ग्राम शहद के साथ खाने के बाद सुबह शाम ले सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो अब नीम की, नीम का तेल मिलता है, वो आप अगर आपको ड्राई खुजली होती है तो वहाँ लगाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे बहुत सारे फ़ायदे नीम के हैं खुजली को कम करने के लिए, और खुजली कम करने वाली जो भी टॉप दवाइयाँ हैं उसमें से ये एक है। तो नीम के बारे में एक बहुत ही फेमस चीज़ आपने सुना होगा कि नीम का पत्ता कड़वा है, तो उसके आगे आप ऐड कर सकते हैं कि चर्म रोग नहीं बढ़ता है। बाकी आगे आप लोग समझदार हैं, तो ये नीम आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। नंबर चार पे जो आता है वो है सरसों। आराम से हर जगह हमें मिल जाता है। सरसों का तेल बहुत लोग खाने में यूज़ करते हैं। नॉर्थ साइड में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है कि सिर पे लगाने के लिए सरसों का तेल यूज़ किया जाता है। सरसों के तेल में खाना बना के नॉर्थ इंडिया में बहुत कॉमन है। तो सरसों के जब आप आयुर्वेदिक गुण पढ़ेंगे तो इसे कंडू कुष्ठ कृमि ग्रहण ऐसे करके शब्द आया है सरसों के बारे में। सरसों का तेल जिसको कि मस्टर्ड ऑयल भी बोलते हैं, तो ये बहुत ही कमाल की दवा है। ये फ़ायदेमंद रहेगी सूखी खुजली जिनको ज़्यादा होती है। अभी तक हमने गीली खुजली के बारे में ज़्यादा बात की थी, पर जिन लोगों को सूखापन बहुत होता है कि खुजा खुजा के हालत ख़राब हो जाती है और एकदम सूखी सी ड्राई ऐसी स्किन होती है, ऐसे लोगों के लिए सरसों का तेल बहुत अच्छी दवा रहेगी, क्योंकि ये कृमि कुष्ठ इन दोनों चीज़ों को ख़त्म करती है। ईचिंग भी कंट्रोल करेगा, आपके शरीर में जो भी कृमि है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो कुछ भी है उसे ये ख़त्म करने का काम करेगा। इसके अंदर नेचुरल सल्फर होता है, इसलिए इसकी गंध बहुत ही स्ट्रांग होती है, इसलिए आयुर्वेद में इसे कोठ कंडू विनाशनम ऐसे करके चरक संहिता में कहा गया है। तो इतने सारे फ़ायदे हैं सरसों के तेल के। तो सरसों के तेल आप अगर आपको सूखी खुजली है उस जगह पे लोकल एप्लीकेशन करने के लिए आप लगा सकते हैं, फ़ायदेमंद रहेगा। हाँ, जिन लोगों को गर्मी बहुत ज़्यादा होती है उन्हें सरसों अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही गर्म होता है नेचर में। जिनको ब्लीडिंग रिलेटेड बहुत प्रॉब्लम है कि नाक से या फिर शरीर में कहीं से भी खून निकलता है, जिनको हीट बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होती, ऐसे लोग सरसों का तेल ज़्यादा सेफ रहेगा। पर जिनको ठंडी बहुत लगती है या ठंड के मौसम में जिनको खुजली की समस्या, अब वो बॉडी में कहीं भी हो, चाहे कान में खुजली हो रही हो, चाहे प्राइवेट पार्ट में हो रही हो, पैर में हो रहा हो, कई लोगों को पाल्मोप्लांटर सोराइसिस हो जाता है कि हाथ और पैर में बहुत सारे कट्स हो जाते हैं और बहुत खुजली होती है। कई लोगों को स्किन एकदम हाथी के जैसी मोटी स्किन आ जाती है। तो ऐसी सारी समस्याओं में जहाँ स्किन बहुत मोटी हो गई है और बहुत ही रूखी सूखी हो गई है, उस जगह पे आप सरसों का तेल का लोकल एप्लीकेशन कर सकते हैं। और खाने में भी आप सरसों का तेल का प्रयोग कर सकते हैं, खाना बना के आपके खाने में तड़का देने के लिए यूज़ कर सकते हैं। गर्मी बहुत लगती है तो अवॉइड करना, बट ठंडी लगती है या ठंडी चीज़ों से तकलीफ है तो सरसों का तेल बहुत ज़्यादा फायदेमंद दवा है। आप खाने में या फिर लगाने में दोनों जगह पे इसका यूज़ कर सकते हैं। और लास्ट एक ऐसी दवा पे आते हैं जिनको दिमागी खुजली बहुत है। अब ये दिमागी खुजली क्या होती है, तो ऐसे लोग हैं ना कि जिनको दिमाग में बहुत खटपिट खटपिट चालू रहता है और अति विचार के कारण वो कुछ ना कुछ ऐसे खुजाते रहते हैं, राइट। या जिनके दिमाग में कोई चीज़ बैठ गई है और उस खुजली की समस्या उनकी जाती नहीं, ऐसा। और आप में से ऐसे लोग बोलेंगे ठीक है आपने कफ पित्त के लिए बोला, वात कफ के लिए बोला, क्या हो अगर तीनों दोष खराब हो, मतलब वात भी खराब है, पित्त भी खराब है, कफ भी खराब है, ये तीन के तीनों खराब होके रक्त धातु के अंदर गए हैं और वो हमारी स्किन को खराब कर रहे हैं, तब क्या, तब कुछ है आयुर्वेद में? जी हाँ है, और जो कि खुजली को बहुत अच्छे से ख़त्म करती है, बाय नेचर ठंडी है और उसका नाम है जटामांसी। जी हाँ, जटामांसी कुछ इस तरीके का जटामांसी आपको दिखाई देगा, ब्राउन ब्लैक कलर इसका होता है, ये जटामांसी का पाउडर है। तो जटामांसी का जब आप आयुर्वेदिक श्लोक पढ़ेंगे तो ये विसर्प कुष्ठ त्वक दोष ऐसे करके शब्द है कि स्किन में आप में से जिन लोगों को हर्पिस इन्फेक्शन होता है या स्किन की बीमारी बहुत रैपिडली फैलने लग गई है, बहुत ज़्यादा खुजली होती है, ऐसे किसी भी टाइप की तकलीफ है तो ऐसे में जटामांसी आप यूज़ कर सकते हो। स्पेशली जिनको दिमाग में बहुत खटपिट, ये दिमागी बहुत काम धाम है, या जिनके दिमाग में कुछ बैठ गया है, जैसे खुजली बैठ गई तो बस वो खुजाते ही रहेंगे, कुछ नहीं है फिर भी उनकी आदत सी बन गई है, ठीक है। या फिर जिनको नींद नहीं आती है रात में खुजली के कारण कि भाई पूरी रात हमें जागना पड़ता है और खुजा खुजा के हालत ख़राब हो जाती है, सो नहीं पाते हैं। ऐसे बहुत सारे पेशेंट हैं हमारे पास जिनका यही कंप्लेन है कि रात में दिन भर सब अच्छा रहता है, पर जैसे ही रात आती है सो नहीं पाते हैं, रात भर ईचिंग करते रहते हैं करते रहते हैं, हालत ख़राब हो जाती है और सुबह सुबह आंखें सूजी हुई, बहुत सारी तकलीफ होती है। तो ऐसे में जटामांसी जो है कोई भी आयुर्वेदिक शॉप में आराम से मिल जाएगी। ये जटामांसी जो है आप इसको खाने के लिए, जटामांसी का तेल मिलता है वो लगाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो क्या कर सकते हैं कि ये जटामांसी का पाउडर मिलता है, इसे आप सुबह शाम आधा आधा चम्मच खाने के लिए यूज़ कर सकते हो, शहद में मिला के ले सकते हो, या रात में सोते समय रात में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, नींद नहीं आती, तो ऐसे में वन फोर्थ चम्मच या एक से तीन ग्राम के आसपास जटामांसी का पाउडर हल्के से गुनगुने पानी में डाल के दो दो से पाँच मिनट के लिए रख दो। बाद में चाहिए तो पाउडर फेंक सकते हो क्योंकि कई लोग को पाउडर अंदर नहीं जाता है, और केवल उसका पानी पी सकते हो। तो ये अच्छा खासा मन को शांत करने का काम करेगी और बहुत ज़्यादा जो खुजली है उसे कंट्रोल करने में मदद करेगी। तो ये तो थी टॉप पाँच दवाइयाँ जो कि खुजली में बहुत अच्छा काम करती है। फिर भी ध्यान रखिए, इसमें से कोई भी उपाय यूज़ करने से पहले अपने एक आयुर्वेदिक डॉक्टर से आप ज़रूर कंसल्ट कर लें। कुछ लोग बोलेंगे तो फिर वीडियो क्यों बनाया? वीडियो बनाया इन्फॉर्मेशन के लिए। देखिए कई बार कैसा होता है कि आपकी हिस्ट्री नहीं पता है और आप कुछ भी रैंडम करेंगे तो बस यहाँ आके फिर ऐसे मत बोलिए कि अरे मैंने यूज़ किया और ऐसा हो गया। बाकी मेरी जिम्मेदारी है कि जो भी आयुर्वेद में जो भी सही तरीके से दिया गया है उसको आपके साथ शेयर करना। और अगर फिर भी ये दवाइयाँ यूज़ करने के बाद आपकी खुजली नहीं जा रही है तो एक बार अपने आप आयुर्वेदिक जो डॉक्टर हैं आपके नज़दीक में उनसे कंसल्ट कीजिए। जो भी पंचकर्म सेंटर होगा वहाँ पे जाके तीन इलाज आपको करने चाहिए। नंबर एक है वमन, क्योंकि खुजली की बीमारी में कफ सबसे डोमिनेंट दोष होता है, तो आपको कफ को खान पान करने वाले आइटम कम करने पड़ेंगे। जैसे कि दिन में सोने की आदत है तो खुजली आपकी कभी ठीक नहीं होगी। बार बार खाने की आदत है, मीठा बार बार खाने की आदत है, गुड़, चॉकलेट, पेस्ट्री, केक, ऐसे कुछ ना कुछ चालू रहता है, वो सारे आइटम आपके लिए अच्छे नहीं, तो वमन आपको करना चाहिए। जिन लोगों को हीट बहुत लगती है उनके लिए विरेचन एक बहुत अच्छा ट्रीटमेंट रहेगा। और ये दो ट्रीटमेंट के बाद फिर भी खुजली नहीं जा रही कि भाई कर लिया अब क्या करें, तो कई बार जो आपको लोकलाइज्ड सपोज यहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है वहाँ से आपको ब्लड रिमूव करना पड़ता है, या तो कपिंग थेरेपी या लीच थेरेपी जलों का, या कई बार पूरा एक सिस्टम से ब्लड डोनेट आप करते हो, उस तरीके से कई बार हंड्रेड से लेके थ्री हंड्रेड एम एल तक ब्लड निकालना पड़ता है, तब जाकर खुजली की समस्याओं में आराम मिलता है। आपने देखा होगा, वरना लोग ज़िंदगी भर एंटी एलर्जी खाते रहते हैं, स्टेरॉइड्स लेते रहते हैं, पर खुजली जाती नहीं। तो ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम है। ये चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं, आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। और आपका एक्सपीरियंस जो भी अगर इन दवाइयों के साथ है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। और ऐसी कौन सी बीमारियों में आप आयुर्वेद की टॉप पाँच चीज़ें जानना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।